नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं पांच सबसे अच्छे दर्द निवारक इंजेक्शन के बारे में कि जिनको हम PAIN KILLER INJECTIONS कहते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं पांच सबसे अच्छे दर्द निवारक इंजेक्शंस के बारे में। तो दर्द निवारक दवाइयों को हम पेन किलर्स कहते हैं या फिर उनको एनाल्जेसिक कहा जाता है। एनाल्जेसिक मतलब कि ऐसी दवाई कि जब भी आप ये मेडिकेशंस लेते हैं तो आपके शरीर के अंदर जो दर्द होता है वो कम हो जाता है, साथ ही साथ जो पेन के सेंसेशन होते हैं वो कम हो जाते हैं और आपको दर्द में से जो है वो काफ़ी राहत मिलती है, सुकून मिलता है। तो उसी के लिए ये मेडिकेशंस जो है वो खासकर यूज़ की जाती है। तो उनको टैबलेट फॉर्म में भी लिया जाता है और इंजेक्शंस के फॉर्म में भी लिया जाता है और साथ ही साथ उनके कुछ जेल और क्रीम वगैरह भी होती कि जो आप यूज़ करते हैं एज अ PAIN KILLER. पर आज के लेक्चर में हम जानेंगे कि वो पांच बेस्ट इंजेक्शंस कौन से हैं कि जो पेन किलर्स के तौर पे यूज़ किए जा सकते हैं या फिर पेन रिलीवर्स के तौर पे। तो ऐसे ही डिटेल में आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप हमारा मेडिसिन कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं कि जहाँ पे आप अलग-अलग दवाइयों के बारे में सीख पाएंगे कि जैसे हम आज पेन किलर्स के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें। तो पेन किलर्स जो है वो सभी तरह के दर्द के लिए यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि आपको काफ़ी हैवी सिर दर्द जैसा हो रहा है, सभी तरह के जो पेन होते हैं जैसे कि बॉडी में पेन हो रहा है, फीवर की कोई ऐसी कंडीशन है, बुखार के कारण आपको दर्द हो रहा है, या फिर किसी इंजरी के कारण दर्द हो रहा है, या फिर शरीर में किडनी स्टोन हुआ है और किडनी स्टोन के कारण काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है, या फिर आर्थराइटिस जैसी कंडीशन है, तो सभी तरह के दर्द को ठीक करने के लिए PAIN KILLER INJECTIONS जो है वो यूज़ किए जाते हैं। तो पांच बेस्ट PAIN KILLER INJECTIONS के बारे में जानें तो सबसे पहले है डाइक्लोफेनेक का इंजेक्शन, या फिर उसके ऑप्शन में आप एसिक्लोफेनेक भी यूज़ कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे बनेगा आइबुप्रोफेन का, तीसरा ऑप्शन है पैरासीटामोल का इंजेक्शन, चौथा है कीटोरोलैक का इंजेक्शन और पांचवा Piroxicam. तो सभी के बारे में डिटेल में जानते हैं। तो शुरुआत करते हैं डाइक्लोफेनेक सोडियम के ये इंजेक्शन के। तो यहाँ पे आप उसकी लेबलिंग स्टडी अच्छे से करो तो लेबल में आप देख सकते हैं कि आईपी के अकॉर्डिंग टू बना है, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग टू, और एक एम एल के अंदर 75 मिलीग्राम जितना डाइक्लोफेनेक सोडियम जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो डाइक्लोफेनेक सोडियम के बारे में मैं आपको बता दूं कि वो एक non steroidal anti inflammatory drug है और वो शरीर में जो पेन प्रोड्यूस करने के लिए जो ऐसे मेडिएटर्स रिलीज होते हैं जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होता है, उसकी एक्टिविटी को ब्लॉक करके ये मेडिकेशन काम करती है और उसको अलग अलग रूट से लगाया जाता है, जैसे कि इंट्राडेल्टॉइड है या फिर दूसरा जो हम देखें तो इंट्राग्लूटियल मतलब कि मसल्स में उसको लगाया जाता है या फिर आईवी में भी आप उसको लगा सकते हैं। पर ध्यान ये रखना है कि जब भी उसको आईवी में यूज़ किया जाता है तो प्रॉपर डाइल्यूट करना जरूरी है।
तो यहाँ पे दो ऐसे बेस्ट ब्रांड है डाइक्लोफेनेक के, एक है Voveran injection कि जिसके अंदर भी 75 मिलीग्राम जितना डाइक्लोफेनेक है और डायनापार के अंदर भी सेम क्वांटिटी में वो प्रेजेंट होता है। तो इंजेक्शन साइट यहाँ पे उसके देख सकते हैं डायनापार के कि एक है इंट्राग्लूटियल इंजेक्शन की जो स्पेशल जो ग्लूटियल मसल्स होता है कि जो सेफ एरिया कहा जाता है ग्लूटियस मीडियस का, तो वहाँ पे ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और दूसरा जो साइट है उसके इंट्रा डेल्टोइड, तो यहाँ पे जो मसल्स होते हैं वहाँ पे ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है। तो दो साइड पे मसल्स में लगाया जाएगा और जब आईवी में ये इंजेक्शन लगता है तो प्रॉपर डाइल्यूशंस करना जरूरी है। डोज की हम बात करें तो ये इंजेक्शन दिन में एक बार या फिर दो बार पेशेंट लगवा सकता है और दो इंजेक्शन के बीच में एटलीस्ट 12 घंटे का टाइम इंटरवल होना जरूरी है। और खासकर लो डोज से ट्रीटमेंट स्टार्ट की जानी चाहिए, because कई बार लो डोज से भी पेशेंट को काफ़ी राहत मिलती है। जैसे कि ये इंजेक्शन दिन में एक ही बार आप लगाते हैं तो भी 24 घंटे तक खासकर पेशेंट्स को राहत मिलती है अपने दर्द में से। उसके अल्टरनेटिव में जो सेकंड ऑप्शन है डाइक्लोफेनेक की तरह ही जो एसिक्लोफेनेक है कि जो खासकर यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि I am use किया जाता है, मसल्स में इसको खासकर ज़्यादा लगाया जाता है। तो जब भी आप ये उसका लेबल देखें तो लेबल की स्टडी अच्छे से कर लें, क्योंकि I am लिखा है तो मतलब कि वो मसल्स में ही लगाया जाएगा और, और समझे कि I am और आई वी दोनों लिखा है तो ही उसको आप वेन में जो है वो लगाएं। तो डोज की हम बात करें तो 100 मिलीग्राम जितना डोज जो है दिन में पेशेंट दो बार उसका रिसीव कर सकता है। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं अल्फेन करके जो है उसके ऊपर डायरेक्शन में आप देखो तो लिखा है कि मसल्स में भी दिया जा सकता है एज वेल एज वेन में भी, तो I am and I V दोनों लिखा है, जबकि यहाँ पे जो है वो सिर्फ और सिर्फ I am use के लिए। तो प्रॉपर लेबल देखने के बाद ही ये इंजेक्शन पेशेंट को लगाना चाहिए। सेकंड है वो है आइबुप्रोफेन का इंजेक्शन। तो आइबुप्रोफेन में हम देखें तो खासकर डायरेक्शन पे ही लिखा है कि यहाँ पे जो समर्थ लाइफ साइंस जो उसको बनाते हैं उसमें खास डायरेक्शन लिखी है कि फॉर आईवी यूज ओनली, तो उस वक्त उसको आईवी से ही लगाएं और खासकर डाइल्यूशंस के बाद ही उसको यूज़ करके, जिससे कोई प्रॉब्लम मतलब कि कोई साइड इफेक्ट्स ज़्यादा क्रिएट ना हो। और 10 एम जी जितना कंटेंट रहता है इंजेक्शंस के अंदर 2 एम एल के अंदर, और इसके मैन्युफैक्चर समर्थ लाइफ साइंसेज है। फिर यहाँ पे एक दूसरा देख सकते हैं कि इसमें आईवी लिखा हुआ है और ख़ास डायरेक्शन लिखी है कि for IV infusion after dilution, मतलब कि प्रॉपर उसको डाइल्यूट करना जरूरी है। डाइल्यूट करने के लिए मिनिमम आप 500 ml जितना कोई भी नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन है या फिर ग्लूकोज की जो बॉटल आती है D five W, Ringer lactate, R L solution, ऐसे कोई भी सॉल्यूशंस के अंदर उसको मिक्स किया जा सकता है।
फिर उसके डोज की हम बात करें तो 400 से लेकर 800 मिलीग्राम जितना डोज जो है दिन में तीन बार पेशेंट जो है वो रिसीव कर सकता है। और बच्चों के लिए उसके डोज की हम बात करें तो 20 एम जी पर के जी पर डे के हिसाब से उसका डोज यूज़ किया जाता है। तीसरा जो है वो है पैरासीटामोल का इंजेक्शन। तो यहाँ पे आप उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन जो देखें तो Febrinil करके है और उस पर भी डायरेक्शंस लिखी है कि फॉर आईएम और आईवी सूटेबली डाइल्यूटेड, मतलब कि जब आईवी में आप यूज़ करते हैं, वेन में जब इसको ड्रिप से लगाते हैं तो प्रॉपर डाइल्यूशंस के साथ ही लगाना चाहिए, because drip आप लगाते हैं तो उसके अंदर ये इंजेक्शन को मिक्स मिक्स करना चाहिए, डायरेक्टली वेन में ये इंजेक्शन ना दें। लेबल की बात करें तो एक एम एल के अंदर पॉइंट वन फाइव जीरो ग्राम, मतलब कि एक सौ पचास मिलीग्राम जितना इसके अंदर मेडिसिन जो है वो प्रेजेंट है। तो 150 मिलीग्राम जितना पैरासीटामोल एक एम एल के अंदर प्रेजेंट है। और उसके अंदर प्रिजर्वेटिव की हम बात करें तो टू परसेंट जितना प्रिजर्वेटिव ऐड किया गया है बेंजाइल अल्कोहल और वाटर फॉर इंजेक्शंस के अंदर इसको बनाया गया है। और डायरेक्शन देखें तो 30 डिग्री या फिर उससे कम टेम्परेचर पे उसको अच्छे से जो है वो स्टोर करना है और प्रॉपर जो है वो डाइल्यूशंस के बाद ही आईवी ड्रिप से उसको यूज करें आप। तो पैरासीटामोल के बारे में मैं आपको बता दूं कि उसका जो खासकर डोज होता है वो 325 से लेकर 650 मिलीग्राम हर चार या छः घंटे पे पेशेंट रिसीव कर सकता है। और ये एनाल्जेसिक के तौर पे भी यूज़ किया जाता है, एंटीपायरेटिक के तौर पे भी यूज़ किया जाता है, मतलब कि बुखार में भी ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जा सकता है कि जिसके अंदर आपको दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है काफ़ी ज़्यादा, तो ऐसे कंडीशंस में ये इंजेक्शन काफ़ी यूज़फुल साबित होता है। प्रेगनेंसी में भी ये इंजेक्शन सेफ रहता है। तो जितने भी पेन किलर्स है उसमें सबसे सेफ जो हम कहें प्रेगनेंसी के दौरान तो वो है ये पैरासीटामोल का इंजेक्शन की, जो 500 सौ एम जी दिन में दो बार या फिर तीन बार जितना भी पेशेंट रिसीव कर सकता है। नेक्स्ट बात करें कीटोरॉल करके जो है, तो कीटोरॉल के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये भी एक non steroidal anti inflammatory drug है और इसका इंजेक्शन खासकर एक एम एल की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। और एक एम एल के अंदर कितना मेडिकेशंस रहता है वो हम यहाँ पे जानते हैं। तो एक एम एल के अंदर कीटोरोलैक रहता है तीस मिलीग्राम जितना, फिर सोडियम क्लोराइड जो उसके अंदर हेड है four point thirty five milligram जितना, और साथों साथ एब्सोल्यूट अल्कोहल उसके अंदर इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट जितना ऐड किया गया है, और वाटर फॉर इंजेक्शन जो है वो एक एम एल रहता है। तो एक एम एल के अंदर इतना कंटेंट रहता है ये इंजेक्शंस का। फिर ऊपर आप डायरेक्शंस देखो कि उसको फ्रीज नहीं करना है और जो टेम्परेचर है वो 30 डिग्री से ज़्यादा जो है वो बढ़ना नहीं चाहिए। तो इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी उसके मैन्युफैक्चर है और शेड्यूल एच ड्रग है, मतलब कि प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको और रिटेल में जो है वो बेचा जाता है। और प्रॉपर आईएम में यूज़ करो तो डायरेक्टली आप मसल्स में लगा सकते हैं और आईवी में यूज़ करो तो उसको डाइल्यूट करना ज़रूरी है।
तो ये है कीटोरोलक का इंजेक्शन और उसके डोज की हम बात करें तो मैक्सिमम 90 mg पर डे जितना डोज पेशेंट रिसीव कर सकता है और वो भी डिवाइडेड डोज में, मतलब कि ये इंजेक्शन में 30 मिलीग्राम जितना जो है वो मेडिकेशंस प्रेजेंट है। तो ये इंजेक्शन पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार भी लगवा सकता है, बट हर डोज के बीच में एटलीस्ट छः से आठ घंटे का टाइम इंटरवल होना चाहिए। नेक्स्ट जो है वो है Piroxicam injection के, जिसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन यहाँ पे हम देख रहे हैं, वो है डोलोनेक्स करके, और ये खासकर इंट्रामस्कुलर के लिए ही यूज़ किया जाता है because DOLONEX IM यहाँ पे खास लिखा है कंपनी ने कि जो फाइजर उसको मैन्युफैक्चर कर दिया है, और दो एम एल का ये इंजेक्शन आता है और दो एम एल के अंदर 40 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशंस प्रेजेंट होती है, मतलब कि एक एम एल के अंदर 20 मिलीग्राम जितना पायरोक्सिकैम प्रेजेंट होगा। तो उसके अंदर जो प्रिजर्वेटिव है वो है बेंजाइल अल्कोहल है, कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि बेंजाइल अल्कोहल उसके अंदर 20 मिलीग्राम जितना एज अ प्रिजर्वेटिव है, as well as ethanol content उसके अंदर है 12.6% जितना, और पायरोक्सिकैम जो ड्रग है वो 20 मिलीग्राम है एक एम एल के अंदर। फिर यहाँ पे खास एक वार्निंग है कि ये इंजेक्शन को newborn babies and premature infants में यूज नहीं किया जाता। तो ये खास आपको वार्निंग उसके लेबल के ऊपर अच्छे से रीड करनी है और स्टोरेज करना है उसको अच्छे से लाइट से प्रोटेक्ट करनी है और टेम्परेचर भी ज़्यादा ना होना चाहिए, तीस डिग्री या फिर कम टेम्परेचर से उसको स्टोर करना होता है। तो Piroxicam एक पेन किलर है, डोलोनेक्स जो है उसका एक फेमस ब्रांड नेम की जो फाइजर बनाता है। और डेली डोज की हम बात करें तो 20 मिलीग्राम जितना पेशेंट दिन में दो बार जो वो रिसीव कर सकता है और उसके बाद ट्वेंटी एम जी पर डे, मतलब कि पहले दो दिन के लिए आप ट्वेंटी एम जी दिन में दो बार ले सकते हैं और उसके बाद डोज जो है वो कम कर देना चाहिए ट्वेंटी एम जी पर डे। और इसका इंजेक्शन जो है वो इंट्रामस्कुलर ही लगाया जाता है और ये 40 मिलीग्राम का ये जो इंजेक्शन है वो दिन में एक ही बार जो है वो लगाया जाता है। तो ये खास ध्यान रखना है कि एक से ज़्यादा बार ये इंजेक्शन को ना लगाए, सिर्फ और सिर्फ एक बार आपको लगाना है, वो भी मसल्स के अंदर। अब जान लेते हैं कुछ साइड इफेक्ट्स पेन किलर्स की, जैसे कि वॉमिटिंग हो सकती है और स्टमक में अल्सर या फिर पेन करवा सकती है दवाइयाँ, एपिगैस्ट्रिक पेन मतलब कि पूरे आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में आपको दर्द जैसा हो सकता है, नोजिया वॉमिटिंग मतलब कि जी घबराना, उल्टी हो जाना, इनडाइजेशन मतलब कि अपाचन जैसा आप फील कर सकते हैं, कुछ लोगों को डायरिया हो जाता है, सीने में जलन और भूख कम हो जाना, ऐसे कुछ साइड इफेक्ट्स ये दवाइयाँ कर सकती हैं। फिर कॉन्ट्राइंडिकेशंस एंड वार्निंग्स के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो कोई हार्ट के पेशेंट है वो ये इंजेक्शंस को कभी भी ना लगवाए, या फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम मतलब कि heart related, blood vessels related, या फिर आपको सीवीएस की कोई भी बीमारी है, लाइक आपके वेन में कोई प्रॉब्लम है, आर्टरीज में कोई प्रॉब्लम है, तो ऐसे पेशेंट से इंजेक्शन को ना लगवाएं। फिर पेप्टिक अल्सर के जो पेशेंट है वो ये इंजेक्शन को अवॉइड करें ऐसा हो तो। और जो इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीज़ के जो आईबीडी के जो पेशेंट है, लीवर या फिर किडनी डिसीज़ के पेशेंट है, बच्चों में उसको खासकर अवॉइड किया जाता है। पैरासीटामोल एक सेफ रहता है, बट उसके अलावा दूसरे जो इंजेक्शन है बच्चों में यूज़ ना करें। उसी तरह से प्रेगनेंसी में भी पैरासीटामोल सेफ रहेगी, उसके अलावा जो हमने दूसरे सजेस्ट किए हैं वो प्रेगनेंसी में आप यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, तो जहाँ पे आप सीख सकेंगे बहुत सारी दवाइयों के बारे में, उनके डोज के बारे में, उनके साइड इफेक्ट्स क्या होती है, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें आप व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को आप डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.